नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का Indian Flying के इस वक्त की बड़ी अपडेट में। यहाँ पर जो लोग भी इंटरनेशनल फ़्लाइटों से भारत में Travel करके आने वाले हैं, उन सभी लोगों के लिए एक बड़ी अपडेट सामने आ रही है। ये जो भी जानकारी हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं, ये खुद सिविल एविएशन मिनिस्ट्री की तरफ से आई है। सो फ्रेंड्स, आगे बढ़ने से पहले आप सभी लोगों के साथ ये नोटिफिकेशन शेयर करना चाहेंगे। और ये जो नोटिफिकेशन है ये R T P C R test को लेकर आने वाला है, जहां पर बताया गया है कि अब भारत के छः एयरपोर्ट्स पर यदि आप Travel करते हैं तो आपको मैंडेटरी अपना एडवांस में कोरोना वायरस का टेस्ट का बुकिंग करा कर ही Travel करना पड़ेगा। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर भारत के जो छः एयरपोर्ट है उनमें है मुंबई, दिल्ली, कोलकाता, चेन्नई, बेंगलुरु और हैदराबाद। इन सभी एयरपोर्ट्स पर यदि आप Travel करके आते हैं तो आपको कंपलसरी अपना कोरोना वायरस का नेगेटिव रिपोर्ट एडवांस में ऑनलाइन बुक करना पड़ेगा और उसके बाद ही आप एयरपोर्ट पर Travel करके आ सकते हैं। ये जो भी जानकारी हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं ये आज ही यहाँ पर Ministry of Civil Aviation की तरफ से आई है, जो कि डेट आप देख सकते हैं। और ये जो भी नोटिफिकेशन है ये 20 दिसंबर से एप्लीकेबल हो जाएगा। आपको बता दें कि इस नोटिफिकेशन में ये बात साफ-साफ लिखी गई है कि जो लोग कंट्री एट रिस्क वाले देशों से Travel करके आएंगे, जी हाँ दोस्तों, ये जो भी नियम है कंट्री एट रिस्क वाले देश से आने वाले लोगों के लिए ही एप्लीकेबल है। कंट्री एट रिस्क वाले देश कौन-कौन से हैं वो आपको स्क्रीन के ऊपर दिख रहा है। यदि आप इन सभी देशों से Travel करके आएंगे तो ही आपको ये गाइडलाइन का पालन करना पड़ेगा, जहां पर आपको एडवांस में कोरोना वायरस टेस्ट की बुकिंग करनी पड़ेगी। इसके अलावा यदि आप किसी और देश से Travel करके आएंगे तो आपके ऊपर ये जो नोटिफिकेशन है ये एप्लीकेबल नहीं होगा। इसके अलावा फ्रेंड्स, इस नोटिफिकेशन में एक और इम्पॉर्टेंट बात लिखी गई है जो कि आप यहाँ पर स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं, जो कि सेकंड पेज पर है। यहाँ पर मेंशन किया गया है कि DGCA is requested to issue advisory to all airlines to check mandatory pre booking of their passengers before boarding the flight. यहाँ पर डीजीसीए बोल रही है कि हर एक airlines कंपनी को ये निर्देश दिए जाएंगे कि वो पैसेंजर्स का चेक करेंगे कि पैसेंजर्स ने एडवांस में बुकिंग करी है या फिर नहीं करी है। आगे इसमें लिखा है in case any passengers is having any difficulty in pre booking they may not be denied boarding. जी हाँ दोस्तों, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट बात है। यहाँ पर लिखा गया है कि यदि कोई पैसेंजर्स प्रॉब्लम फेस कर रहा है और वो अपना बुकिंग नहीं कर पा रहा है तो उसको यहाँ पर बोर्डिंग में डिनाई नहीं किया जाएगा। आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर लिखा गया है बोर्डिंग मतलब कि उसको फ्लाइट में चढ़ने के लिए मना नहीं किया जाएगा। और आगे यहाँ पर मेंशन है but it would be the responsibility of the airlines to identify and accompany such passengers to the registration counter at the airport for the testing. Friends, ये जो पॉइंट मेंशन किया गया है ये पॉइंट ऐसे लोगों के लिए है जो किसी कारण से अपना ऑनलाइन बुकिंग नहीं कर पा रहे हैं, या तो उनको ऑनलाइन बुक करना नहीं आता है, या फिर किसी तरीके की कोई टेक्निकल प्रॉब्लम आ रही है, या फिर कुछ भी कारण आ रहा है जिस कारण से ऑनलाइन बुकिंग नहीं हो पा रही है।
उस हालात में यहाँ पर airlines कंपनियाँ आपको फ़्लाइट में बैठने की अनुमति देंगी। ऐसा नहीं होगा कि यदि आपकी ऑनलाइन बुकिंग नहीं हो रही है तो airlines कंपनियाँ आप लोग फ़्लाइट में नहीं बैठने देंगी। यहाँ पर ये पॉइंट साफ साफ लिखा गया है। सो फ्रेंड, ये सारी अपडेट आ रही थी सिविल एविएशन मिनिस्ट्री की तरफ से। यदि आप यहाँ पर रिस्क वाले देशों से Travel करके आ रहे हैं तो आप कोशिश करें कि अपना ऑनलाइन ही कोरोना वायरस टेस्ट का बुकिंग करा कर Travel करें, ताकि आपको आगे चल के कोई भी प्रॉब्लम का सामना नहीं करना पड़े। उम्मीद है कि ये वीडियो आपके काम की होगी। यदि आपको वीडियो अच्छी लगी है तो इसको लाइक करने के साथ साथ दूसरे लोगों को जरूर शेयर कर दें और ऐसी और खबरों को जानने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें।